साढ़े आठ सौ सदस्य होने के बावजूद भी आर्थिक समस्याओं का सामना कर रहा है आरा स्थित रेड क्रॉस, जहां पर अपनी समस्याओं को लेकर पहली बार रेड क्रॉस के सचिव ने एटीएन से खुलकर बातें की, जिसको लेकर हमारे धर्मेंद्र कुमार ने रेड क्रॉस स्थित सारे सभी समस्याओं को सुना, जिसे हम आपके समक्ष भी साझा करने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले आप इसको देखें और ध्यानपूर्वक सुनें और इस बात को जरूर ध्यान में रखें कि अगर हम रक्तदान नहीं करेंगे तो आने वाला एक वक्त ऐसा होगा जहां हमें रक्त की जरूरत तो होगी, लेकिन रक्त उपलब्ध नहीं हो पाएगा। एटीएन की ओर से मैं यही अपील करना चाहूंगी कि अगर आप स्वस्थ हैं और रक्तदान कर सकते हैं तो रक्तदान अवश्य करें, क्योंकि आपका रक्त कब और किसकी जान बचा दे ये कोई नहीं जानता।
हो गया। प्रभात जी काउंटर पे आइए, इनको बैठ जाइएगा। एक आदमी इसमें आइए, लोग रिकॉर्डिंग करेगा। आप रिकॉर्डिंग कर रहा है ना। ए बी बहादुर जी, जरा बीपी लगा ले, बैठ जाओ इसमें बैठिए।
आज हम एक ऐसे जगह पर खड़े हैं जहां पर हर व्यक्ति को आना मजबूरी कहें या ज़रूरी कहें, हर धर्म हर जाति के लोग यहां पर बिना आए अपना काम कभी नहीं करवा सकते हैं। हम बात कर रहे हैं रेड क्रॉस की, जहां पर सबसे ज़्यादा कोई कीमती चीज़ है इंसान को जीने के लिए, वो है रक्त। यहीं से मिलता है लोगों को रक्त। लेकिन आज ये रक्त जो लोग यहाँ से ले जाते हैं, संघर्ष कर रहा है रेड क्रॉस, क्योंकि लोग रक्त तो ले जाना यहाँ से अपना मजबूरी कहें या ज़रूरी कहें समझते हैं, लेकिन रेड क्रॉस खुद आज मान के चलिए संघर्ष कर रहा है अपने रक्त के लिए, क्योंकि जिस तरीके से रेड क्रॉस में लोगों की संख्या बढ़ते जा रहा है रक्त के लिए और दाताओं की कमी होते जा रही है। ऐसे में हम बात करेंगे संस्था के जो निदेशक अभी यहाँ पर, वो बताएंगी कि कितना संघर्ष करना पड़ रहा है रेड क्रॉस को आज के परिवेश में।
नमस्कार, मेरा नाम विभा है, मैं यहाँ सेक्रेटरी हूँ और रेड क्रॉस के द्वारा भोजपुर ज़िले में दो दो ब्लड बैंक चलाया जा रहा है। एक तो हमारा रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा जो रमना रोड में स्थित है और दूसरा 2009 से सदर हॉस्पिटल में बंद पड़े हुए रेड क्रॉस को आउटसोर्सिंग से चलाने के लिए दिया गया और वो भी ब्लड बैंक चल रहा है। पर बेसिक प्रॉब्लम हम लोगों के सामने यही आ रही है कि लगातार जागरूकता कार्यक्रम चलाने के बाद भी लोगों के अंदर एक अच्छी जागरूकता उत्पन्न नहीं हुई है कि वो स्वयं आकर प्रतिदिन रक्त का दान कर सकें। लोग आते हैं, कैंप होता है यहाँ पर, बहुत ज़ोर शोर से प्रचार प्रसार होता है, पर कैंप का मतलब कम से कम 20 या 25 यूनिट होना चाहिए। यहाँ पर दो या चार मैक्सिमम जाता है तो 10 जाता है। हाँ, बड़ी संस्थाएँ जैसे सीआरपीएफ हुआ, पुलिस विभाग हुआ या कोई धार्मिक जो आध्यात्मिक संगठन है, वो लोग जब करते हैं तो उनकी संख्या 30 से ऊपर जाती है। लेकिन सामान्य पब्लिक जो है, सामान्य विद्यार्थी वर्ग जो है या हम आम आदमी जो हैं, हम लोगों में अभी भी रक्तदान के प्रति जागरूकता बहुत कम है।
तो क्या लगता है कि जैसे कि यहाँ पर हम लोग भी करने आते हैं, यहाँ पर बड़े बड़े संस्था से भी लोग आते हैं, खबर आता है, मीडिया में खबर आता है, तो क्या मतलब कि केवल वो एक फ़ोटो तक ले सीमित रहते हैं कि लोग रक्तदान उतना करते हैं? क्योंकि जिस प्रकार से अभी फ़िलहाल हमारे ज़िले में रक्त की आवश्यकता है, उतने लोग यहाँ पर आते नहीं हैं दान करने के लिए। लेने के लिए तो बहुत सारे लोग आते हैं, लेकिन देने के लिए बहुत कम आते हैं। तो लोगों को क्या संदेश देंगे, क्योंकि जो यहाँ पर आते हैं उनके लिए क्या संदेश है?
देखिए, जो भी यहाँ आते हैं उनका तो हम स्वागत करते हैं और सबसे बड़ी बात है कि अगर अखबार में छपता है तो ये जागरूकता का बहुत बड़ा माध्यम है। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया जो है वो जागरूकता का बहुत बड़ा माध्यम है, लेकिन कहीं ना कहीं इसका दुरुपयोग भी होता है।
कितने लोग जागरूक हुए इतने वर्षों से? आज तो सोशल मीडिया का एक प्लेटफॉर्म बन गया, किसी को रक्त की आवश्यकता होता है तो लोग ए पॉजिटिव बी पॉजिटिव लिखकर फ़ोन नंबर डाल देते हैं कि अति आवश्यकता है। लेकिन ऐसी मजबूरी क्यों है कि लोगों को सोशल मीडिया का माध्यम लेना पड़ता है? खुद क्यों नहीं वो रेड क्रॉस पहुंचते हैं जिनकी खुद की आवश्यकता है? क्योंकि सोचते हैं लोग पहले दूसरे से अपना काम निकलवा ले तब अपना सोचते हैं। क्योंकि जिस प्रकार से रक्त की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही है हमारे ज़िले में, कितने लोग आते हैं और कितने प्रतिदिन आवश्यकता पड़ता है रक्त का?
लगभग प्रतिदिन हमें 15 से 20 ब्लड सप्लाई करने पड़ते हैं। जितना हमें भोजपुर में चाहिए उतना हम लोग सप्लाई नहीं कर पाते। फिर भी हमारी कोशिश होती है कि भोजपुर ज़िले में खून की कमी से किसी की मृत्यु ना हो। लेकिन जो मुझे सबसे बड़ा कारण नज़र आता है कि जब ब्लड डोनेशन कैंप होता है या व्यक्ति जो ब्लड डोनेट करता है उसको हम लोग एक ब्लड डोनर कार्ड देते हैं, तो उस कार्ड की उपयोगिता ये है कि बहुत ही आपातकाल स्थिति में उस कार्ड का प्रयोग आप करें और अपने परिवार के लिए या किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जिसको कि रक्त देने वाला कोई नहीं है, जो लावारिस है। लेकिन अधिकतर मात्रा में ये देखने में आता है कि उस कार्ड को लेकर के अगले को ब्लड की ज़रूरत है, उसको कहीं मित्र साथी या किसी डोनर से मिल गया और वो बहुत ईजिली चाहता है कि उसको ब्लड मिल जाए, वो देना नहीं चाहता। वर्तमान में जो व्यवस्था है कि अगर एक यूनिट ब्लड हम लोग देते हैं तो एक रिप्लेसमेंट चाहते हैं, क्योंकि अभी हमारा शहर छोटा है, हमारा ज़िला छोटा है और बड़े मेट्रो सिटी की तरह यहाँ लोग इतने जागरूक नहीं हैं कि 150 की संख्या में यहाँ प्रतिदिन रक्तदान हो। तो हमारी ये व्यवस्था है कि जो रिप्लेसमेंट में ब्लड आता है उसी ब्लड को हम लोग दूसरों को देते हैं और कोशिश करते हैं कि जो व्यक्ति रक्त लेके जा रहा है वो एक यूनिट डोनेट करे। वहाँ पर उनकी कोशिश होती है कि हमें पैसे से दे दो या हमें कार्ड पर दे दो, तो रक्त की कमी का ये भी एक बड़ा कारण है।
हमें बताया जाए कितना संघर्ष करना पड़ रहा है रेड क्रॉस को, कई सदस्य हैं और इक्विपमेंट्स की काफ़ी कमी यहाँ पर देखने को मिलती है और लोगों को रक्त की आवश्यकता दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। तो क्या मशीन होता तो लोगों की ये सुविधाएँ उपलब्ध हो जाती, या जो यहाँ पर जितने भी सदस्य हैं वो अपनी सहभागिता ईमानदारी पूर्वक निभाते या निर्वहन करते तो आज रेड क्रॉस का स्वरूप कुछ और ही होता।
हाँ देखिए, मशीन की कमी हमारे पास नहीं है, लेकिन ये ब्लड बैंक 2006 में यहाँ पर स्थापित किया गया, वो भी प्रशासन के सहयोग से राष्ट्रीय सम विकास योजना के अंतर्गत। 2006 से लेकर आज 2020 तक वही पुरानी मशीनें चल रही हैं और कहीं ना कहीं जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आती है उसके द्वारा हम लोग एचआईवी टेस्ट करते हैं या हेपेटाइटिस का टेस्ट करते हैं, तो उन मशीनों की, आधुनिक मशीनों की हमें आवश्यकता है। यद्यपि हमारे पास संसाधन सारे हैं, लेकिन यदि हमें बढ़िया और अच्छी रिपोर्ट बनानी है और ब्लड को बिल्कुल शुद्ध रूप में लाना है तो हमें एलाइजा मशीन की या और भी छोटी-छोटी दो चार मशीनें हैं उसकी ज़रूरत है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाली। तो मेरी हम, हम सबकी मिलीजुली कोशिश है, हमारी पूरी की पूरी जो अभी एग्जीक्यूटिव कमेटी है वो निरंतर प्रयास कर रही है। फिर भी एक चीज़ का अफसोस होता है, ये मैं व्यक्तिगत रूप से कहना चाहूँगी कि पूरे भोजपुर में लगभग साढ़े आठ सौ, नौ सौ हमारे लाइफ मेंबर हैं, जिसमें बहुत ही सक्रिय अगर कोई है तो बीस या पच्चीस हैं जो रेगुलर यहाँ पर या तो वो कार्यकारिणी के थ्रू आते हैं या ऐसे भी उनकी दिलचस्पी है। पर जिस यूनिट में 800-900 सदस्य हों और वो अगर आर्थिक विपन्नता को झेल रहा है तो ये थोड़ी सी अफसोस वाली बात है, क्योंकि हम किसी इंस्टीट्यूशन से जब जुड़ते हैं तो सिर्फ हमारा कर्तव्य ये नहीं है कि हम उसके लाइफ मेंबर बन गए, हमारा अधिकार ये नहीं है कि हम लाइफ
लेकिन मैम यहाँ तो कई बार वरीय अधिकारी आते हैं, अभी हाल फिलहाल में एस पी साहब भी दोबारा दोबारा आ चुके हैं, डीएम साहब भी आ चुके हैं, उन्होंने भी जायजा लिया है, दौरा किया है, विधायक भी कई बार आ चुके हैं, यहाँ के स्थानीय विधायक भी हैं। तो केवल क्या मतलब आते हैं तो उन लोगों से समक्ष आपने बात रखा तो कभी कुछ हुआ?
हाँ, हम लोग बराबर इन लोगों के सामने बात रखे हैं और हमारे जो अभी एमएलसी महोदय श्री माननीय श्री राधाचरण सेठ जी ने हमारी बाउंड्री का निर्माण कराया। वस्तुतः रेड क्रॉस ब्लड बैंक या रेड क्रॉस सोसाइटी का जो भवन है हमारे स्थानीय विधायकों की देन है। ये सारा कुछ डेवलपमेंट हमारे विधायकों के द्वारा और ये ब्लड बैंक जिला प्रशासन की देन है। यहाँ तक कि डीएम साहब भी आगे बढ़कर जितने भी यहाँ पदस्थापित डीएम हुए वो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं और वो लोग बहुत ही मदद करते हैं। और अभी-अभी एसपी साहब ने हमारा जो यहाँ पर ब्लड डोनेशन कैंप कराया उसमें 32 यूनिट ब्लड उन्होंने डोनेट कराया, तो ये हमारे लिए गर्व की बात है। मैं बात कर रही हूँ उस आम आदमी की, उस आम सदस्य की जो सिर्फ एक फॉर्म दे करके 500 पहले हमारी फीस थी लाइफ मेंबर की, अभी 1000 हुई है। मेंबर तो बन जाते हैं लेकिन उसके बाद वो अपनी सक्रिय भूमिका नहीं निभाते। उनको लगता है कि अगर हम मेंबर बने हैं तो हमें रेड क्रॉस क्या देगा।
रेड क्रॉस या कोई भी सामाजिक संस्थान देने की चीज़ है जनता के लिए, वो हम आम आदमी को अपनी सेवा दें, न कि हम स्वयं इससे लाभ उठाएं।
एक बात बताया जाए, जैसे कि आज के समय में रक्त की आवश्यकता सभी को पड़ता है, तो कितने प्रतिशत लोग यहाँ पर आते हैं दान करने और कितने प्रतिशत यहाँ से लोग ले जाते हैं? क्या, क्या आज के समय में जितनी रक्त की आवश्यकता है उतना यहाँ पर अवेलेबल होता है आरा यहाँ रेड क्रॉस भवन और सदर अस्पताल में? क्योंकि सदर अस्पताल में तो बहुत ज़्यादा इमरजेंसी के साथ आया है, तो वहाँ पर आए दिन ये देखने को मिलता है कि रक्त की बहुत वहाँ कमी देखने को मिलती है। रक्त का प्रोसेस काफ़ी लंबा होता है और मरीजों को जल्दी चाहिए, क्योंकि कई बार ये भी होता है कि लोग रक्त बाहर से लेने के चक्कर में रहते हैं, पैसा देकर खरीदने के चक्कर में। तो ये क्या यहाँ पर इस तरीके का जो लोगों को कैसे आप कन्विंस कर पाएंगी कि आप आइए रक्तदान कीजिए, दूसरों को ज़िंदगी बचाइए?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जिनको ब्लड की आवश्यकता है तो शरीर, मानव शरीर में ही ब्लड बनता है और ब्लड बैंक जो है, स्पेशली रेड क्रॉस का ब्लड बैंक हो या जो भी सरकारी ब्लड बैंक है, उन लोगों का एक मानक होता है और वो सारे टेस्ट के बाद ही रक्त की शुद्धि पर ध्यान रखते हैं। वो क्वांटिटी पर नहीं जाते, क्वालिटी पर जाते हैं। तो हमारी पहली प्रयास तो ये होता है कि हम लोगों को ये जागरूक करें कि अगर आप रजिस्टर्ड ब्लड बैंक से लेते हैं तो आपको शुद्ध रक्त मिलेगा। दूसरा, हम उनको ये जागरूक करते हैं कि यदि आपको आज ज़रूरत है, जैसे कि ब्लड बैंक, बैंक नाम इसलिए दिया गया कि जैसे बैंक में हम अपने पैसे को रखते हैं और वही पैसा फिर हमें ज़्यादा मिलकर के मिलता है, हमें मिले या किसी और को मिले, हमारा ही पैसा रोटेट होता है। ठीक उसी तरह ब्लड बैंक भी काम करता है कि हमारा ब्लड आज आपको दिया गया, आपका ब्लड किसी और को दिया गया, क्योंकि ये किसी मशीन में नहीं बनता, ये सिवाय मानव शरीर में ही निर्मित होता है। तो
अभी फ़िलहाल आपके यहाँ काफ़ी कम संख्या में स्टाफ हैं, उनकी कितनी संख्या है और कितना संघर्ष करना पड़ता है? क्योंकि बात यहाँ है रेड क्रॉस अभी संघर्ष कर रहा है काफ़ी लंबे समय से, काफ़ी सक्रिय सदस्य इसमें, मतलब कि मेंबर तो बहुत है लेकिन सक्रिय बहुत कम लोग हैं। तो ऐसे में जो ये क्योंकि एक संस्था के द्वारा चलता है, तो लोगों में क्या जो आपके कर्मचारी होते हैं उनको कैसे आप अफोर्ड कर पाते हैं या उनका मेंटेनेंस कैसे होता है? क्योंकि इतना बड़ा संस्था है, अभी फ़िलहाल एक बहुत बड़ा महामारी भी चल रहा है, उस पर भी हम बात करेंगे।
हमारे रेड क्रॉस में अभी फ़िलहाल तेरह स्टाफ हैं, जिसमें हमारे तीन लैब टेक्नीशियन हैं, एक नर्स है, एनएम है फर्स्ट क्लास, और बाकी जूनियर हैं, एक कंप्यूटर ऑपरेटर है, चार हमारे फोर्थ ग्रेड के स्टाफ हैं, दो गार्ड है। टोटल हमारे पास तेरह स्टाफ हैं और हमें कहीं से भी इकोनॉमिकल सपोर्ट नहीं मिलता। हमारा first aid home nursing training कार्यक्रम है, लाइफ मेंबरशिप है, कभी कभी हमारे कुछ डोनेशंस भी अच्छे आते हैं, जो बाहर से कुछ लोग मेंबर्स हमारे हैं वो कुछ कभी डोनेट कर दिए, कभी नहीं भी किए। और बेसिकली हमारा ब्लड बैंक का जो प्रोसेसिंग फ़ी होता है, जो हम 630 रुपया लेते हैं एक ब्लड यूनिट का, तो इन सारी चीज़ों को मिला करके ही हम अपना खर्चा निकालते हैं और अपने स्टाफ को पेमेंट करते हैं। हमारे स्टाफ को बहुत कम हम लोग पेमेंट करते हैं, मिनिमम 6000 है, मैक्सिमम 15000 है। तो आप खुद सोच सकते हैं कि अगर हम आर्थिक रूप से संपन्न होते तो हम अपने स्टाफ को एक बेहतर सैलरी दे पाएंगे, उनके लिए प्रोविडेंट फंड की व्यवस्था कर पाएंगे। और यही संघर्ष हमारा जारी है कि हम अपने स्टाफ को बेहतर सुविधा दे सकें, क्योंकि लैब टेक्नीशियन जो हमारे तीन हैं और यहाँ पर बिल्कुल ट्रेंड लैब टेक्नीशियन की ज़रूरत है, तो ट्रेंड लैब टेक्नीशियन तो बहुत कम पैसे में तो आएगा नहीं।
और उनको जब हमसे बेहतर अपॉर्चुनिटी बाहर मिल रही है तो वो छोटी जगह में क्यों आएँगे? तो हमें अभी सबसे बड़ा संघर्ष यही करना है कि हमारी आर्थिक स्थिति इतनी समृद्ध हो कि हम अपने स्टाफ की सैलरी बेहतर दे सकें।
रेड क्रॉस में तो बहुत सारे लोग रक्त लेने आते हैं, लेकिन रेड क्रॉस के जो यहाँ काम करने वाले जो लोग एक तरीके से सेवक कहा जाए, इनको कर्मचारी ना कहा जाए, ये एक तरीके से जन सेवा करते हैं, लोगों की सेवा भावना से यहाँ रहते हैं। आइए इनकी बातों को सुनते हैं कि कितना संघर्ष करना पड़ता है, क्योंकि जब यहाँ पर लोग रक्त लेने आते हैं तो उनका व्यवहार किस तरीके का होता है।
सबसे पहले तो जो भी ब्लड लेने आते हैं तो निश्चित है को तो इमरजेंसी में आएगा, उनका व्यवहार उग्र ही रहेगा। और यहाँ पे सबसे बड़ी परेशानी होती है कि डोनेशन कम और लेने वाले ज़्यादा होते हैं। ब्लड की कमी कम हो जाती है, जिसके कारण लेने वाले ज़्यादा होते हैं और उनको हम लोग किसी किसी तरह से प्रोवाइड करते हैं। कभी कभी होता है सेम निकलवा के देते हैं, कभी होता है कि जो मेरे पास रिप्लेस होता है वो देते हैं।
तो जैसे कि लोग जितना आपने कहा कि यहाँ जितना डोनेट करने नहीं है तो ज़्यादा लेने, तो कैसे ये मैनेज कर पाते हैं आप लोग? क्योंकि कई तरीके का, कई वीआईपी का भी फ़ोन आप लोगों के पास आता होगा, बड़े बड़े लोगों का भी फ़ोन आता होगा कि हमें इस रक्त की आवश्यकता है, तो ऐसे में क्या कोई अलग से व्यवस्था है या मतलब सबको एक समान देखा जाता है?
नहीं, सबको एक समान देखा देखा जाता है, वो चाहे वीआईपी हो या फिर जो जनरल हो। लेकिन मेरे पास जब ब्लड की एबिलिटी होती है उस वक्त ये होता है। और ऐसा कुछ नहीं कि हम वीआईपी के लिए अलग रखते हैं और जनरल के लिए अलग रखते हैं, ऐसा कुछ नहीं है मेरे पास। जो भी होता है सबके लिए होता है।
क्या नाम आपका?
मेरा नाम प्रभात कुमार मिश्रा, लैब टेक्नीशियन।
ये है प्रभात कुमार जी, जो रेड क्रॉस में सेवक रूप में कार्य करते हैं। इन्होंने कहा कि यहाँ कोई भी लोग आए, चाहे वो वीआईपी हो या साधारण आदमी हो, सबको एक समान की सुविधाएँ दी जाती हैं। लेकिन जब यहाँ पर रक्त उपलब्ध हो तो उन्हें आराम से दिया जा सकता है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि यहाँ डोनर कम है और रक्त लेने वाले ज़्यादा हैं। ऐसे में कई सवाल खड़ा होता है कि आखिर रक्त का ये पूर्ति कैसे किया जा सके, क्योंकि कई बार आरा जो शहर है यहाँ पर ऐसी समस्याएँ होती हैं कि मरीजों को पटना ले जाना पड़ता है और लोग पटना में जाकर अपना डोनर ढूंढ लेते हैं, लेकिन आज आरा में अपना ही खुद के लिए डोनर उनके लिए ढूंढना मुश्किल होता है। लोग कार्ड के माध्यम से सोचते हैं कहीं से भी किसी कार्ड मिल जाए और रक्त मिल जाए। बताया जाए, रेड क्रॉस में आज आप यहाँ रक्तदान करने आए हैं, क्या कहेंगे लोगों को, क्योंकि जिस प्रकार से रक्तदान करने से लोग घबराते हैं और अभी फिलहाल कोरोना का जो समस्या चला है पूरे देश में, उसको लेकर भी लोगों में काफ़ी भय व्याप्त है, ऐसे में रक्तदान कितना महत्वपूर्ण हो जाता है?
रक्तदान देखिए करना कोई अथी नहीं है, इसे घबराना नहीं चाहिए।
तो क्या संदेश देंगे लोगों को, क्योंकि जिस तरीके से लोग घबरा जाते हैं कि रक्तदान अभी बहुत ज़्यादा जरूरत है लोगों को रक्त की।
नहीं, रक्तदान करना चाहिए, रक्तदान महादान है।
कहाँ से आप आए हैं?
विक्रमगंज विक्रमगंज से।
विक्रमगंज से आए उतना दूर से आए रक्त मतलब कि किसी की ज़रूरत हो उसी के
हाँ मेरा मैं मेरी माँ का ज़रूरत है।
क्या नाम है आपका?
इंद्रजीत कुमार।
सर, रक्तदान करने से लोग आज के समय में कतरा रहे हैं, क्या संदेश देंगे?
मैं यही बोलूँगा कि रक्तदान महादान है और इसे हमें पीछे नहीं भागना चाहिए। ये किसी की ज़रूरत ज़रूरत को पूरा करता है। अगर आज हम हैं, कल कोई और होगा, किसी को ज़रूरत पड़ सकती है। तो इसलिए रक्तदान सबके लिए मैं यही बोलूँगा कि करना बहुत ही अच्छी बात है। इससे हमारे हमारे लिए भी बेनिफिट है और दूसरों को भी इससे फ़ायदा मिलता है। अगर जो ये कर सकते हैं वो ज़रूर करें। मेरी तरफ से।
तो सर, जैसे कि अभी कोरोना का जो एक महामारी फैला हुआ है, ऐसे में बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ जाता है, घने आबादी वाला जगहों में नहीं जाना है, तो लोगों को कैसे मतलब कि जो ज़रूरत बहुत ज़्यादा है रेड क्रॉस से, उम्मीदें लोगों को ज़्यादा है, तो कैसे पूरा हो पाएगा?
अभी इसके लिए तो वही जो ये रेड क्रॉस जो सोसाइटी है, ये जगह जगह पे अगर अपना कैंप करे या और लोगों को जागरूक करे कि हाँ मैं आप ब्लड दीजिए, इससे आपका ये होगा, किसी की ज़रूरत को पूरा करेंगे, या इसके बाद उनको बताया जाए, इसके बारे में जानकारी दी जाए कि रक्तदान जो है इससे करने से हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे चेंजेज होते हैं, नया ब्लड बनता है, प्यूरीफायर होता है। तो ये सब चीज़ें बताने से लोगों के अंदर जागरूकता पैदा होगी और मुझे लगता है कि इसके प्रति लोग जागरूक होंगे।
क्या?